हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और ये हैं ugc के चेयरमैन एम जगदीश कुमार जी, और इन्होंने अपने एक्स हैंडल पर बहुत अच्छा मैसेज किया उन सब बच्चों के लिए जो Ph.D करना चाहते हैं। Ph.D करना इजी हो गया है अब। क्यों? क्योंकि बहुत सी यूनिवर्सिटी में जो है Ph.D के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम होता था, अब वो एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं होगा अगर आपने NET का एग्ज़ाम दिया है। पूरा यहाँ पर जियो आया है, पूरा नोटिस आ चुका है, उसको पूरा हम अच्छे से समझेंगे, क्योंकि बच्चे यहाँ पे ये भी कह रहे हैं कि क्या केवल UGC NET वालों को फ़ायदा मिलेगा या CSIR जो NET होता है उन लोगों को भी फ़ायदा मिलेगा। तो सारी आपको एक एक शब्द का जब आप मतलब समझेंगे ना तो आप अच्छे से समझ पाएंगे कि आखिर जो है वो आदेश किस तरह का है। तो इनका जो मैसेज है उसको हम देख लेते हैं पहले। बहुत सारे मैसेज अपडेट करते रहते हैं ये, जब कोई बच्चा कोई मैसेज क्वेश्चन पूछता है तो उसके आंसरिंग भी करते हैं। ये देखिए यहाँ पर इसी मैसेज को ये देखिए, ये है इनका पूरा ये मैसेज, और ये देखिए पूरा लिखा है यहाँ पर from the academic session 2024 to 2025, यानी कि जो ही एकेडमिक सेशन आ रहा है इसमें all universities can use NET score, जो NET एग्ज़ाम में आपने स्कोर किया है, NET का एग्ज़ाम दिया होगा, आप पास हुए होंगे, कितने मार्क्स आए हैं उसके according for the admission to Ph.D program, जो बच्चे Ph.D करना चाहते हैं इन प्लेस ऑफ एंट्रेंस, आ गया देखिए entrance test conducted by the different universities, NTA is working on launching the NET application process for June 2024 session. Next week में जून ट्वेंटी 2024 का जो है पूरा NET का जो भी इनका पूरा क्राइटेरिया है कि कब एग्ज़ाम होगा, कब इसके फॉर्म भर जाएंगे, वो सब भी आ जाएगा। तो इसको लेकर है। और यहाँ पर देखिए पूरा ये लेटर है, यहाँ पर इस लेटर को आप ugc की वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। मैं यहाँ बच्चों को पहले ही बता देती हूँ कि ये चीज़ कहाँ पे आपको अवेलेबल होगी, जिससे आप खुद से भी अच्छे से पढ़ सकें। ये देखिए पूरा इनका लेटर लिखा हुआ है यहाँ पर, और इस चीज़ को देखिए पब्लिक नोटिस है ये, इसको अच्छे से यहाँ पे पढ़ते हैं। तो ये देखिए लिखा है पूरा इस पब्लिक नोटिस को, और ये देखिए पूरा यहाँ पर मैंने डाउनलोड कर लिया था, इसको यहाँ पर ओपन कर लिया है। तो ये देखिए पूरा पब्लिक नोटिस है ये, और इसको 27 मार्च को ये आया है। नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट जो NET है। अब यहाँ पर एक चीज़ और याद रखिए, यहाँ पर केवल NET लिखा है, यहाँ ये नहीं लिखा कि CSIR की ugc, ठीक है। तो इसलिए कंफ्यूज मत, मत होइएगा, बिल्कुल कंफ्यूज मत होइएगा इस चीज़ को लेकर। अगर आपने NET क्वालिफाई किया है, चाहे आपने CSIR से किया है, चाहे ugc के थ्रू किया है, अगर आप NET क्वालिफाइड हैं और NET के मार्क्स के अकॉर्डिंग जो भी Ph.D में एडमिशन जो यूनिवर्सिटीज़ देने देंगी उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर लाभ मिलेगा। क्योंकि ये सब यूनिवर्सिटी में नहीं होता है एंट्रेंस का, बहुत सी यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जो NET के बेस पर पहले भी Ph.D कराती थी और सारी यूनिवर्सिटी के साथ ऐसा नहीं था, लेकिन जिन यूनिवर्सिटी में केवल एंट्रेंस ज़रूरी था वो भी चीज़ यहाँ पर ख़त्म हो जाएगी अब।
तो यानी कि अगर आप नेट क्वालिफाई कर लेंगे तो आप, बहुत सी यूनिवर्सिटी से बच्चे ऐसा चाहते हैं कि हम उस यूनिवर्सिटी से पीएचडी करना चाहते हैं, अब हमने नेट भी क्वालिफाई कर लिया है लेकिन वहाँ एंट्रेंस भी होता है, अब वो एंट्रेंस भी दो तब आपको कहीं जाके पीएचडी में वो मिलेगा, इनरोलमेंट होगा आपका। तो इस चीज़ को लेकर बच्चे परेशान होते थे। तो अभी इस चीज़ को बिल्कुल यहाँ पर क्लियर हो गया कि अगर आपने नेट क्वालिफाई कर लिया है तो हर हाल में आप पीएचडी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तीन क्राइटेरिया यहाँ पर दे रखे हैं, वो सारे मैं आपको बताऊँगी और कोशिश करूँगी कि आपको अच्छे से समझा पाऊँ। The University Grant Commission conduct the National Eligibility Test through the National Testing Agency NTA. The NET is conducted twice a year, दो साल में होता है, जून और दिसंबर में। Currently the NET score are use to award, आपको या तो जेआरएफ मिलता है, उसके साथ साथ आपको जो एलिजिबिलिटी मिलती है appoint for the appointment as assistant professor कहीं वैकेंसी निकलती है तो वहाँ भी आप नेट सर्टिफिकेट लगाकर अपना वहाँ एलिजिबिलिटी जो है वो दिखा सकते हैं कि मैं इसके लिए एलिजिबल हूँ। तो ये दो चीज़ों के लिए आपको मिलता है और उसके साथ आप उससे पहले क्या किए हो, मास्टर डिग्री कर रखे हो, इन दो चीज़ों के लिए आपके लिए था। लेकिन अब क्या हो गया, यहाँ पर लिख दिया है मैनी यूनिवर्सिटीज़, देखो मैनी लिखा है, मैनी का मतलब क्या है, सभी नहीं, ऑल नहीं लिखा है, मैनी लिखा है, ठीक है। तो बहुत सारी यूनिवर्सिटी क्या थी, वो कंडक्ट कराती थी their entrance test for admission to the Ph.D program. अगर उन्हें अपनी यूनिवर्सिटी से पीएचडी किसी बच्चे को करानी होती थी तो कितना भी आप नेट क्वालिफाइड हैं लेकिन आपको जो है वहाँ का एंट्रेंस एग्ज़ाम देना पड़ता था। तो ये सब यहाँ पे दी है। Requiring the student to write multiple PhD entrance test, इस तरह से बच्चे को बहुत सारे पीएचडी के टेस्ट देने पड़ते थे एंट्रेंस के, कि मान लीजिए उसने चार पांच यूनिवर्सिटी को सेलेक्ट कर रखा है कि मुझे अगर यहाँ से कहीं से पीएचडी करने को मिल जाएगी तो मैं करूँगा, भले ही वो नेट क्वालिफाइड है। अब उस यूनिवर्सिटी का ये क्राइटेरिया है कि वहाँ पे एंट्रेंस आपको देना ही देना है, तो बच्चे को मल्टीपल टेस्ट देने पड़ रहे हैं, इस यूनिवर्सिटी का भी, इस यूनिवर्सिटी का भी, इस यूनिवर्सिटी का भी, ऊपर से वो नेट क्वालिफाइड भी अच्छे नंबरों से। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए ये कहा गया है टू हेल्प द स्टूडेंट, ऐसे स्टूडेंट की हेल्प करने के with one one national entrance test, जो नेट का एग्जाम है NET, for PhD admission as a part of implementing implementing the National Education Policy 2020, NEP 2020 के तहत इसको ये रखा गया है कि अगर आप नेट क्वालिफाइड हैं तो इंडिया में कहीं से भी आप पीएचडी कर सकते हैं, आपको एंट्रेंस देने की ज़रूरत नहीं है। जो यूनिवर्सिटी ऐसा करती हैं उन वो भी अब ऐसा नहीं करेंगी। The UGC constituted UGC constituted an expert committee to review the provisions of the N जो नेट एग्ज़ाम है उसके प्रोविज़न को रिव्यू किया। Based on the expert committee recommendation, जो एक्सपर्ट कमेटी थी इन इट्स इनकी जो जो मीटिंग थी ये, ठीक है, फाइव हंड्रेड सेवेंटी एट्थ जो मीटिंग थी जो तेरह मार्च को हुई थी, उस पर ये डिसाइड किया गया कि ये जो एकेडमिक सेशन है दो हज़ार चौबीस पच्चीस में, इसमें जो NET का हमारा स्कोर करेंगे जो बच्चे जो NET के एग्ज़ाम में पास हो जाएंगे उनको Ph.D program के लिए सीधे जो है, अगर वो Ph.D करना चाहते हैं तो यूनिवर्सिटी में जाके अपना NET का जो है वो सर्टिफिकेट लगाएंगे। मान लीजिए 50 बच्चों ने अपना वहाँ पे दिया कि हम Ph.D करना चाहते हैं, वहाँ मेरिट बनेगी, जितनी हाई मेरिट होगी उस हिसाब से बच्चों को सेलेक्ट कर लिया जाएगा। तो इस तरह से रहेगा, ये आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं देना होगा। यहाँ पे देखा है तो फ्रॉम जून 2024, जो जून आएगा ये 24 का, तो the NET candidate will be declare eligible in 3 category. अब उन्हें 3 कैटेगरी में आपको डिक्लेयर किया जाएगा, जो मैंने बताए थे 3 क्राइटेरिया हो जाएंगे। अब पहले 2 ही थे कि जे आर एफ प्लस आप असिस्टेंट प्रोफेसर या केवल असिस्टेंट प्रोफेसर, है ना, लेकिन अब 3 क्राइटेरिया हो जाएंगे। ये देखिए, eligibility for admission of Ph.D with J R F, ये हो गया कि आपके पास जे आर एफ है, आप Ph.D करेंगे, जे आर एफ भी मिलेगा और आप जो है असिस्टेंट प्रोफेसर की अपॉइंटमेंट के लिए भी एलिजिबल हैं। एक तो ये मिलेगा। एक आपके लिए एलिजिबिलिटी मिलेगी विदाउट जे आर एफ, यानी कि अगर आपने जे आर एफ क्वालिफाई नहीं किया या आप एज क्राइटेरिया में नहीं आ रहे, क्योंकि जे आर एफ के लिए एज क्राइटेरिया रहता है तो या मार्क्स भी रहते हैं, तो अगर उसमें नहीं आ रहा है तो आप Ph.D तो कर सकते हैं लेकिन जे आर एफ नहीं मिलेगा, और उसके साथ साथ आप असिस्टेंट प्रोफेसर की एलिजिबिलिटी के लिए भी आपको ये सर्टिफिकेट वैलिड रहेगा। दूसरा, तीसरा ये हो जाएगा eligible for admission of Ph.D program only, only केवल Ph.D program, not for award of JRF और अपॉइंटमेंट ऑफ असिस्टेंट प्रोफेसर। ये एक नया यहाँ पर जुड़ेगा, यानी कि अगर आपने NET क्वालिफाई किए, मार्क, मार्क्स, कुछ मार्क्स ऐसे रखेंगे जिसमें आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भी एलिजिबल नहीं होंगे, इतने कम मार्क्स होंगे, और ना ही आपको जे आर एफ मिल पाएगा, लेकिन उस NET के सर्टिफिकेट से आप कहीं से Ph.D ज़रूर कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि मैं Ph.D कर लूँ तो आप Ph.D ज़रूर कर सकते हैं। तो एक यहाँ पर ये नई चीज़ यहाँ पर बहुत अच्छी जोड़ी है कि जो बच्चों ने NET का एंट्रेंस दिया तो उसके नंबर डेफिनेटली कम रखेंगे, क्योंकि देखिए सबसे हाई मेरिट इसकी जाएगी विद जे आर एफ, उससे कम जाएगी विदाउट जे आर एफ, और सबसे कम इसकी रहेगी। तो जो बच्चे Ph.D का अपना टारगेट लेके चलते हैं तो उनके लिए एक ये अच्छी न्यूज़ है। तो यहाँ पर ये पूरा लिख रखा है, देखिए क्वालिफाइड, क्वालिफाइड होंगे आप, NET का एग्जाम देंगे तो, तो तीन उन्होंने क्राइटेरिया बता दिए, जे आर एफ भी, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भी एलिजिबल और Ph.D के एडमिशन के लिए भी। दूसरा उन्होंने बता दिया कि जे आर एफ आपको नहीं मिलेगा, आपके नंबर थोड़े कम रहे होंगे या एज के अकॉर्डिंग नहीं रहे होंगे, और लेकिन आप एलिजिबल रहेंगे असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए और Ph.D में भी एडमिशन ले सकते हैं कहीं पर इस सर्टिफिकेट के बेस पर। और एक ये रहेगा जिसमें आप ना ही जे आर एफ के लिए एलिजिबल हैं, ना ही असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए वो सर्टिफिकेट एलिजिबल होगा NET का, लेकिन आप Ph.D के लिए एडमिशन ले सकते हैं उस सर्टिफिकेट के बेस पर। तो यहाँ पर ये पूरा लिखा है, the result of NET will be declare in percentile base पर होगा along with the marks obtain by the candidate to utilise the marks for admission of Ph.D। Ph.D के एडमिशन के लिए जिन मार्क्स को आप यूटिलाइज कर सकते हो वो मार्क्स उसमें शो होंगे कि हाँ ये बच-, ये जो सर्टिफिकेट है वो Ph.D करना चाहता है कोई बच्चा तो उसमें ये लगा सकता है। जब J R F qualified student are admitted Into the Ph.D program based on the interview as per the UGC का जो है मिनिमम जो उनके नॉर्म्स हैं, केवल इंटरव्यू बेस पर जे आर एफ क्वालिफाइड जो स्टूडेंट है उसका केवल इंटरव्यू होगा। For the, for student who qualified the category two, category two और थ्री, कैटेगरी टू और थ्री में जे आर एफ नहीं है, टू में याद रखिएगा, और थ्री में तो जे आर एफ और प्लस असिस्टेंट प्रोफेसर भी नहीं है, है ना। तो ये दोनों, तो उनमें क्या होगा, सेवेंटी परसेंट बेसिस जो है, वेटेज जो है वो आपको दिया जाएगा आपके NET के लिए, और थर्टी परसेंट वेटेज आपका इंटरव्यू का रहेगा पीएचडी के एडमिशन के लिए। और जिन्हें जे आर एफ मिल रहा है वो केवल इंटरव्यू का उनका होगा, और इंटरव्यू में उनका जो भी सिलेक्शन होगा हो जाएगा, क्योंकि वो तो अच्छे मार्क्स लाए होंगे। लेकिन जब आप दूसरी और तीसरी कैटेगरी में होंगे तो उसमें आपके जो मार्क्स हैं NET वाले वो वैल्यू बहुत रखेंगे, ठीक है। इसमें the marks obtain in the NET by the student in category two and three will be एक साल के लिए केवल वैलिड रहेंगे। अगले साल अगर आपको एक साल आपका लैप्स हो गया, आपने पीएचडी में कहीं ज्वाइन नहीं किया, तो आपको दोबारा NET का एग्ज़ाम देना होगा। आप उस सर्टिफिकेट को लाइफ टाइम यूज़ नहीं कर सकते। The notification और bulletin of information of Net June 2024 जो आएगा उसका जो है पूरा दे दिया जाएगा। जो UGC NET की वेबसाइट है उस वेबसाइट पे आपको पूरा अपडेट कर दिया जाएगा कि इसका NOTIFICATION कब से आ रहा है। तो फिलहाल जो बच्चे पीएचडी करना चाहते हैं, जिनका मन होता है पीएचडी करने का, लेकिन बहुत से बच्चे एंट्रेंस देने के बाद, है ना, मान लीजिए उनने एंट्रेंस दिया और एंट्रेंस देने के बाद क्या हुआ, उनका सिलेक्शन नहीं हो पाया और वो NET क्वालिफाइड है, लेकिन यूनिवर्सिटी का रूल वहाँ का क्या है, NET से हमें कोई मतलब नहीं है, आपको हमारा एंट्रेंस क्वालिफाई करना होगा। तो वो बच्चे परेशान होते हैं कि NET का एग्ज़ाम हमने दिया, ऑल इंडिया लेवल का इतना बड़ा एग्ज़ाम, फिर भी हम पीएचडी में नहीं कर पा रहे हैं। कोई कोई यूनिवर्सिटी ऐसे होती है, ठीक है, तो इसलिए दिक्कत होती है। तो इस वजह से ये सब चीज़ें जो है बिल्कुल क्लियर कर दी गई हैं। सभी यूनिवर्सिटी के लिए एक रूल बना दिया गया है कि अगर बच्चे ने NET क्वालिफाई कर लिया और जिस क्राइटेरिया में हमने कह दिया कि वो पीएचडी कर सकता है इस सर्टिफिकेट से, तो उस यूनिवर्सिटी को उस बच्चे को जो वो मेरिट बनाएँगे, जो वो इंटरव्यू लेंगे, उसमें उसको बिठाना पड़ेगा, इंटरव्यू उसका दिलाना पड़ेगा। वो दूसरी बात है कि इंटरव्यू में क्या रहता है या उसकी मेरिट कितनी रहती है, यूनिवर्सिटी में सीट्स कितनी हैं, है ना, पीएचडी के लिए, वो एक दूसरी बात है। तो फिलहाल यहाँ पर काफ़ी कुछ क्लियर है और बच्चों के लिए एक पॉजिटिव वो भी मिला है कि मान लीजिए हमने मास्टर डिग्री कर ली है और मास्टर डिग्री के बाद बच्चों का मन होता है पीएचडी करने का अपने मन की यूनिवर्सिटी से, कि हम अपनी मन वाली यूनिवर्सिटी के में कर पाएँ या मन की जो उनका गाइड रहता है या जो टॉपिक रहता है, तो उसके लिए एक, एक रास्ता खुल गया है, ये एक अच्छा रास्ता खुला है। तो अगर ये वीडियो आपको समझ में आई है, इसमें काफ़ी कुछ मैंने आपको क्लियर कर दिया है। और जो सी एस आई आर वाले हैं वो परेशान ना हो कि सी एस आई आर वाले सोचें कि हमारे लिए ऐसा रूल नहीं होगा, तो सबके लिए होगा ये सी एस आई आर, भले ही क्योंकि ये ugc की तरफ से आया तो इसलिए बार बार ugc इसमें लिखा हुआ है।
तो वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलूंगी अगली वीडियो में, इस तरह के हर अपडेट आपको देती रहूँगी। और धन्यवाद दोस्तों पूरी वीडियो देखने के लिए।